NCRT is क्यों important? अगर आप NCRT ध्यान से पढ़ते हैं, क्या चीज़ ये करने की कोशिश कर रहा है? NCRT की books की बात करें. तो ये basically जो NCRT की books होती है, इनका पहले आप important समझो कि ये important क्यों है? और हमें इसको इसको इस्तमाल कैसे करना चाहिए और myth क्या होते है? ये बड़ा important हो ज जाता है और जिसको आप fact मानके important मानके रटते हैं, वो आपके लिए उतना महत्रपून नहीं रह जाता है. तो ये चीज़ आप जानना चाहते होंगे कि ये किताबें आप अपना इसको अपनी success का कम से कम pre-crack करने में आप इसकी भूमिका को कैसे सुनेशित कर सकते हैं? यानि हमारी राष्टी है, जो पार्टिकरम framework है, उसके according मनी होती है. जब UPSC, आप जानते हैं कि राष्ट की सबसे बड़ी जो हमारी ये संस्ता है exam लेने के लिए, जो हमें IS-IPS बनाती है, वो जब test लेने जाएगी, एक exam है, तो test लेने के लिए वो किस framework की तरफ देखेग यानि obvious सी बात है कि NCRT के लिए सबसे authentic जो आपके UPSC exam ले रहा है, उसके लिए जो basic अगर pre में क्या चेक किया जाता है, प्री में आपकी understanding चेक की जाती है, आपका basic कितना clear है, आप subject की अवधर्णाव को कितना समझ पा रहे हैं, आप गलत को कितना हटा पा रहे हैं, प्री यही होता है, चार option दिये होते हैं, उसमें एक option सही होता है, तीन गलत होते हैं, वो यह देखता है कि पढ़ते समय आपने कितना जो है वो development किया अपने concept को, और कितना आपकी clarity of concept है, तो उसके लिए pre में वो basically clarity of concepts, हम यहाँ word use करते है, clarity of concept, वो कहता है पढ़े हो ठीक है, बह मैं कुछ information twist कर दूँ, कुछ नए information रग दूँ, तो आप इसको कितना जो है वो पकड़ पाते हैं, तो यहाँ पर clarity of concept बहुत important होता है, concept का मतलब होता है कि मैं सभी धुंद में, अगर data इधर से उधर कर दिया जा, तो भी मुझे समझ में आ जाए कि मैं क्या कहना चाता यह मेरा जो है अफधाना क्या है, तो clarity of concept ब्री का जो है वो orientation होता है, अगर हम बात करें, और UPSC दो चीज़ चाह रहा है, यह दो requirement याद रखेगा, एक clarity of concept चाहता है कि जो आपने पढ़ा है, उस पर आपकी अफधाना इसपस्ट है कि नहीं है, अफधाना इसपस्ट, data इस करें फ्लेंवर 2005 जो है, वो अभी तक हमारे यहां सिक्षा में चल रहा है, तो यानि NCRT जो हमारी है, वो इसी बेस पे काम करती है, यानि अगर उसको student की clarity of concept चेक करना है, तो NCRT उसके लिए एक authentic source हो जाता है, एक बहुत important source हमें यहां पर होता हुआ दिखाई पड़ता है, ध्यान से समझेगा, कई बार इसको skip किया जाता है, अब मैंने जो word use किया है, इस पर थोड़ा सा emphasis करो, एक एक शब्द को पकड़ो मेरे, ठीक है तुम्हें समझ में आगा, UPSC ने इस बार 40% का दारा बढ़ा कर प्री में इतना जादा question कैसे उन्होंने prevail कर दिया, इतना जा NCRT मेरी मदद करने जा रहा, क्यों जो beginner है, या जिन्होंने इस बार प्री दिया, उनसे गलती हुई, या वो नहीं crack कर पाए, वो किस तरह से NCRT का प्रयोग करके, अपनी जो सफलता है, उसको सुनेश्यद कर सकते हैं, तो concepts का मतलब क्या होता है, और क्यों NCRT और National Curriculum जो framework 2005 है, राष्टी है, जो particular हमारा framework है, वो कैसे आपको मदद करेगा, इसकी सपष्ट आपके दिमाग में होनी चाहिए, चलिए, बात करते हैं, जब हम NCRT को देखते हैं, तो इस पर हमें दो सपष्ट विभाजन देखने को मिलते हैं, यहाँ पर हमें दो पहले से मिलते हैं, कि नई वाली NCRT पढ़ें, यह पुरानी वाली पढ़ें, तो इस पर मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ, फिर से मैं बता दे रहा हूँ, कि हम नई की तरफ जाएंगे, क्यों, क्यों क्योंकि आपका जो UPSC exam लेगा, वो राष्टी framework के हिसाब से लेगा, और जो नई NCRTs है जो market में available है, exam है, यह क्या है, exam, test हो रहा है, तो test knowledge का किया जाता है, understanding का किया जाता है, और understanding के लिए मेरे पास एक पाथे पुस्तक होनी चाहिए, मेरे पास एक पढ़ने की किताब होनी चाहिए, तो अगर फोटो का पी दुकानों मिलेगी, वो आपको school में तो नहीं दी जा जाता है, जब आप new NCRT जाता है, तो वो basically संस्थाओं, इतिहास, भूगोल में होने वाले विकास के करम, तथा उन पर होने वाले प्रभाव, मेरी बात को ध्यान समझेगा, एक तो विकास का करम, sequence of development and their effects और उनके होने वाले प्रभाव के बारे में questions जादा से जादा रहा ह समाज पर प्रभाव, परियावरण पर प्रभाव, हमारे इतिहासिक लेखन पर प्रभाव, समाज संस्कृतियों पर प्रभाव, इनका एक बहुत बड़ा व्यापक्ता होती है, विकास का करम, क्योंकि हम एक लोगतंतर के रूप में, हम एक राष्ट के रूप में, हम लगा of development है and the effects ये बड़ा important हो जाता है तो ये जानना हमारे लिए बहुत ही important हो जाता है किसी भी segment में अगर तुम नई NCIT उठा कर देखोगे तो इसमें NCIT में पुरानी NCIT के comparison में कुछ बहुत अलग-अलग topics दिये गए जहां पर पुरानी NCIT में development का जो sequence उस पे जादा focus किया गया है यानि विकास के करम पे जादा focus किया गया कोई लड़ाई हो रही है उसमें facts धे सारे दिये गए है अच्छे-चे writers ने लिखे बहुत अच्छा लिखा है लेकिन जो effects है मैं लब गावों पे क्या प्रभा हुआ राजा अगर कुछ कर रहा है तो effects villages पे क्या हुआ उस समय town कैसे prosperous हो रहे थे उस समय जो मंदिर architecture है वो किस तरह से बन रहा था किस तरह से कला संस्क्रिट में बदला हो रहा था उद्द्योगों में क्या बदला हो रहा था यानि effects क्या हो रहे थे यानि अगर एक राजसत्ता इतिहास में कोई एक dynasty आती है कोई वंश आता है कोई भी चीज बदल रही है तो उसके effects क्या generate हो रहे है तो यहाँ पर जो है ये पुरानी NCRT में missing है यहाँ effects जो होते हैं अबलब बिलकु नए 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 topic आपने देखा art and culture आ जा रहा है किस तरह से नहीं नहीं खुदाई हो रही है किस तरह से साच ही कठा किये जा रहे है इतिहास का कालकरम कैसे बदल रहा है तो इन सब के साथ जो effect basis है यहीं प्रभाव उसको नई NCRT में focus किया गया जैसे माल लीजा जिया geography है तो जब आप पुरानी geography पढ़ते हैं तो उसमें continental based geography बताई जाती थी facts होते थे पहार परवत और अभी आप market में देखेंगे जो NCRT based किताबे लिखी गी उनको उसी basis पे रखा गया है काफी हद तक वही facts जो रखे गया है लेकिन अभी आज के समय में आपको यह पता होगा geography पढ़ने वाला हर इस्ट्रेंट जानता है कि आज climatic change एक बहुत बड़ा important fact है आज उसके effects बहुत जादा मानने जा रहे है आज सायद ही इस प्रकृति में कोई हिस्सा बचा हो जिसके उपर जलवाई परिवर्तन के प्रभाव ना पड़े हो चाहे वो राजनीति हो अभी हमने देखा COP26 में चाहे वो समाज हो चाहे वो परियावरन हो चाहे जीव जन्तों हो फ्लोरा और फोना किसी भी चीज़ पे हमारे glacier से लेकर हमारे समुद्रों तक तो इसका मतलब है effects को समझना मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा और आत्मसात करिएगा अगर आज कोई मेरी बात आप तक पहुँच जाती है आपके लिए pre-crack करना बहुत आसान होगा पुरानी NCIT डबलप्मेंट के sequence पे focus करती है विकास के करम के बारें बताती है लेकिन effects missing है जिस तरह के contemporary effects आ रहे है तो अनिशित काल के लिए बंद कर दिया गया इसका मतलब है जलवाई परिवर्तन और जिस तरह से production और हमारे समाज में होने वाले प्रभाव है वो एक अलग ही इस तरह पर जा रहे है ये बहुत बड़ा मुद्दा बंता चला रहे है वैश्विक इस तरह पर जो है तने बड़े बड़ाव होने तमाम जीव जन्तु विलुप्त होते चले जा रहे है endangered categories real list में बहुत ही चली जा रही है इसका मतलब है हमें development के sequence के साथ effects पे बहुत जादा focus करने की आवशकता है इस बात को आप समझिएगा नई NCRT काफी हद तक इसको justify करती है और justify करने के लिए उन्होंने इसका structure change किया पुरानी NCRT में जहां structure देखते हैं आप कि बीच में एक line draw करके facts के base पे दिया गया है नई NCRT में जब आप जाते हैं चाहिए आप geography पे देखें तो धेड़ सारे नए-ने figures, नए-ने diagrams, नए-ने तरीके, paintings इन सब को involve किया गया है आप से question पूछा गया है figures के माध्यम से इसमें नई-नी चीज़ों को add-on करके बताया गया है कि क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं तो इसके माध्यम से आप देखिए नए-ने contemporary figures दिये गए हैं ताकि अब ये क्यों बताये गए हैं अब बताया जा रहा है कि उस समय की जो नीतिया थी वर्तमान समय में आदिवासी समधाय कि उपर क्या-क्या प्रभाव पड़े अभी आपने देखा कि प्रधान मंत्री ने आदिवासी समधायों के लिए एक अलग जो है सम्मान दिवस से लेकर उनके उत्थान के लिए तमाम तरह की बात है कि कानून में बदलाव किये तो इस तरह से अगर हम देखते हैं तो नई NCRT सिर्फ हमें ये नहीं बताती कि राजसत्ताएं कैसे काम कर रही थी युद्ध कैसे हुआ किस करम में हुआ साथी ये भी बता रही थी ये समाज के अन्य हिस्सों में क्या क्या प्रभाव उसके उत्पन हो रहे थे जिस स्ट्वेंट को ये समझ में आ जाएगा उसके लिए प्री क्रैक करना बहुत आसान हो जाएगा और UPSC में उसकी जरनी होगी बहुत स्मूथ हो जाएगी NCRT उसको बहुत मदद करना शुरू कर देंगी नेक्स आ जाते हैं तो ये हुआ कि हमें नई NCRT पढ़नी है और हमें दो चीजों का ध्यान रखना एक डबलप्मेंट सीक्वेंस पर हमें जाना क्रोनलोजी और दूसरा हमें एफेक्स को ध्यान रखना है काउस एन एफेक्ट के साथ काउस भी ये काफी हद तक जो है यानि प्रभाव कारण और प्रभाव ये लगातार इस पर अपना इंपक्ट क्रियेट करते हैं क्लियर हुआ तो ये धाना तो तरह हो गई कि हमें इसको कैसे इस्तमाल करना है ये तीन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा आपके लिए UPSC बहुत ही आसान हो जाएगा आप किसी भी optional point को उठा ले आपके लिए बहुत important हो जाता है नेक्स वन अब जब हम NCIT पढ़ते हैं मालिज हिस्ट्री, जोगरफी, पॉलिटी, एकॉनमी कुछ भी आप पढ़ रहे हैं तो जब यहां जैसे भी किसी बच्चे ने पूछा कि NCIT की एकॉनमी के लिए कौन सी बुक लें यानि इसके दिमांग में है कि NCIT कोई एक पार्ट पढ़ना है, मैंने कई लोगों से बात कि आप जयान से सुनिएगा तो उन्होंने का कहा कि सर ग्यार्वी बार्वी की पढ़ लो आपसे भी मुझे बता ना कि अगर मेरी बात सही है तो मुझे हाँ या ना में जवाब देना सर ग्यार्वी बार्वी की पढ़ लो इसी में तो सब दिया हुआ है क्लियर है आपने भी ये पढ़ा होगा सुना होगा मुझे बताएं कि आपने भी ये पढ़ा सुना है कि NCIT पूरी पढ़ने की जरूत नहीं है 11-12 की पढ़ लो more than enough है हो जाता है काम ये मुझे उस बंदे ने कहा जो प्री एक बार क्वालिफाई कर चुका था इंटर्व्यू तक पहुंचा और इस बार उसका प्री नहीं निकला ये उस बंदे ने मुझे से कहा था रहे सर 11-12 की बहुत है आप कहां ये चोटे-चोटे बेसिक पढ़ाते हैं टाइम का वेस्टेज होता है ये उसने मुझे से कहा था जब उसका इंटर्व्यू का रिजर्ड नहीं है रिजर्ड नहीं हुआ इंटर्व्यू का अगली बार प्री दिया और उसका प्री नहीं निकला इस बार ठीक है, तो मैंने अब उससे पूछा कि अब बताओ मेरी बात सही थी या नहीं सही थी चलिए, अब जड़ा देख लीजे इसमें, मित को तोड़िए कम से कम हिस्ट्री, अगर मैं यहां बात करूँ हिस्ट्री, जोगरफी, पॉलिटी यह तीन किताबे ऐसी हैं, जहां पर दो कैटेगरी है, एक 6 to 10, यह समझना, आप चुकी क्या होता है, आपको बताने वाले और आप पढ़ने वाले, आपको यह लगता है कि हमें facts collect करने है UPSC में और इन facts को collect करके हम काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं, right, हम इस facts को collect करके काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं लेकिन ज़रा ध्यान समझना भी मैंने थोड़ी दर पहले आपको बताया कि आप UPSC में understanding important होती है जो pre होता है, वो कहता है कि जो आपने पढ़ा है, उसमें concepts क्या clear है, कि अगर मैं आपको चार जो है, वो facts दूँ उसमें से चार concept दूँ उसमें से appropriate, यानि most accurate concept को आप हमारी लिए justify कर सकते हैं इसका concept लिए होता है, concept का मतलब होता है कि किसी भी स्थित में मैंने उसकी अफधाना को, उसके understanding को जो है, वो double up कर लिया है अब ज़रा ध्यान से इसको समझिएगा जब आप इसको इस नजरी से पढ़ते हैं ग्यार्वी बार्वी, आप अंदाजा लगाईए understanding क्या होती है ज़रा ध्यान समझेगा, understanding क्या होती है understanding में किसी 30 क्लास के बच्चे को अचानक से 11 क्लास में admission दे दिया जाए बोला नहीं, अब आपको calculus पढ़नी है जनाब अब आपको जो है, वो प्रत्वी के y चेतर पढ़ने है, दाब चेतर पढ़ने है pressure groups के बारे में पढ़ना है तो उस 6th क्लास के बच्चे का क्या होगा हो सकता है माता पिता की मार खाने की डर से अब जरा मेरी psychology को समझे गई जो point है हो सकता है उसको rut भी डाले उसको याद भी हो जाए किसी तरह से लेकिन उसकी understanding develop नहीं हो पाएगी यह एक ऐसा fact है जिसे आपको समझना ही पड़ेगा यानि understanding और fact को mug up कर लेना यानि रट लेना दो अलग-अलग चीज़े होती है और understanding एक क्रम एक sequence में develop होता है आपके साथ अगर मैं आपसे कहूँ जैसे मालीज आप में से कई बच्चे समय मुझे सुन रहे होंगे जो भी undergraduate होंगे ठीक है या भी 11-12 में होंगे अगर अचानक से मैं उन्हें optional की बहुत भारी-भारी किताबों के नाम बता दूँ दे दूँ ठीक है तो वो क्या होगा घपरा जाएं क्योंकि अभी उनका उससे कोई भी परिचा नहीं हुआ है लेकिन अभी किसी senior बच्चे को तो उसके लिए वो आसान होगा तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि हमें एक segment एक जो है वो चीजने डबलब करने में time लगता है जब आप इन basic किताबों के साथ जाते हैं राइट जब 6-8 या 10 तक जाते हैं तो basically especially यह जो category group है आपको लगता है कि यार यह बेकार है यह सारी चीज़े यहां तो मिल जाते हैं मिल तो जाती हैं लेकिन development होने के करम में नहीं आती हैं इन जो 6-7-8 की किताबे हैं उसमें बहुत सी ऐसी बाते की गई जो आपसे बातचीत करते हैं आपकी understanding डवलब करती है यह तरह करना पड़ेगा कि fact यह धेर सारे information और understanding यह दो category इस्थापित की गई है बहुत से chapter यहां से यहां जाते हैं वही प्रत्वी की अंतरतम की सन्रचना 11th class में भी हमें मिलती है वही history हमें 11th और 12th class में भी हमें मिलती है वही करनाटक की लड़ाई, मैसूर की लड़ाई वही जो है वो charter क्या होता है लेकिन जो 6th, 7th, 8th class की है NCRT वो understanding की है और NCRT खुद यह कहता है NCRT खुद यह जो है वो अपनी पहली line में बता देता है कि इन किताबों का basically हमारा purpose क्या है और यह कहता है कि इसकी understanding डबलब होनी चाहिए राधर दैन की facts को रटने के तो यहाँ पर क्या होता है बहुत सी ऐसी ऐसी चीज़े हैं ऐसे से question दिये होते हैं जो आपको thinking process में लेकर जाते हैं learning stage मानी जाती है NLP के हिसाब से भी यह age learning stage मानी जाती है तो UPSC क्या करता है कई बार वो समझता है कि यह student आपकी tendency को बहुत अच्छी तरह जानता है आप क्या पढ़ रहों क्या निकरों उसकी पूरी नजर आपके उपर हमें क्या करना है हमें basic question लेने है आपका focus था यार ग्यार में बड़े भीया ने बताया है वो चार साल तैयरी कर चुके है कि यार quick कर लो अच्छा हमे quick सब्द बड़ा अच्छा लगता है मेरे बड़ा दबाव आता है उजांक सर quick quick खतम कर दिया करिये ना जल्दी जल्दी खतम कर दिया ठीक है कोई बात नहीं है तो मैगी जादर दिन खाओगे तो तुम्हारा पेट भी उसी ही साब से खराब होगा टेंचन वाली बात नहीं है यूपी एसी मैगी नहीं है और यूपी एसी मैगी इस्टुएंट को यानि पैराशूट इस्टुएंट को जो भी अचानक से जम कर गया उनको हटाना चाहता है वो चाहता है कि ऐसे लोग इसके साथ जोड़े जिनके अंदर patience है जिनके अंदर persistence है लगातार काम करने की छमता है धैरे है वही लोग इसमें जुटें तो वो कहता है कि डबलप यूर अंदरस्टाणिंग तो ये बुग जो होती है वो अंदरस्टाणिंग को डबलप करने के लिए होती है और इनको holistic way में पढ़ना चाहता है तो वो आपके लिए बहुत ज़ादा important हो जाता है बहुत ही महत्पूर्ण हो जाता है ready? यहाँ पर आप समझ गए? तो अब आपको क्या करना है? नई NCIT है पुरानी NCIT? नई नई क्यों? क्योंकि आपको chronology of development जानना है अगर आप नहीं जान पाएंगे तो कभी understanding समझ ही नहीं पाएंगे तो यहाँ पर भी development, chronology of development and cause and effect यह बहुत important होता है यही understanding का base होता है और दूसरा, यह जो basic NCITs हैं यह आपको understanding में लेकर जाती हैं कि मुझे understanding कैसे करनी अगर आप इसको जो है छोड़ रहे हैं तो आपके लिए बड़ी दिक्कत आ जाएगी अगला हम step लेते हैं next step जब आप इसको पढ़ें तो इसको holistic way में पढ़ें और holistic के साथ between the line BTL का मतलब होता है कि इसमें आश्य को समझना आश्य मैंने पहले बताया था जैसे PK ने कहा था कि I love fish तो इसका मतलब यह नहीं कोई तो आप fish को बहुत प्यार करते है इसका मतलब आज lunch and dinner में मचली खाय जाएगी आश्य बड़ा important होता है जो आश्य का मतलब होता है कि reference क्या है इसका यह UPSC reference के लिए जाना जाता है जनरली क्या होता है कि जब हम इसको line by line पढ़ने शुरू कर देते हैं तो हम इसको सोचते हैं कि facts का हम notes बना लेंगे और हम याद कर लेंगे हिमाले की चोटियां कौन सी ज़्यादा उची है और कौन सी नहीं है सेनिया कहां कहां पाई जा रही नदियां कहुं सी दाएं से आ रही बाएं से आ रही है यह हम सोच रहे हैं कि आप बच्चे करते हैं इस तरह हम अगर कर लेंगे तो हमारा जो है geography का question निकल जाएगा war कौन कौन सी हुई medieval time में time में हमने याद कर लिया हो जाएगा कौन कौन सी डाइनस्थी सी कौन कौन से उसके राजा थे संस्थापक थे हमारा हो जाएगा लेकिन जब आप UPSC का question देखे होंगे अगर आपने देखा होगा ध्यान से तो applied कौन कौन सी भावना है जो है वो संलगने थी ठीक है कल्यान कारी राज्य में कल्यान सब्से क्या तातपर है आपका तो वो क्या होता है वो indirect question पूछ रहा है यानि वो आश्य जब हम तातपर हो जाता है between the line यानि teacher की जिम्मेदारी है student जो पढ़ रहा है उसकी जिम्मेदारी है कि वो पढ़ी गई बात का आश्य निकाल सके तो जो student BTL based पे काम करेंगा यानि between the line उसका तातपर है समझते हो understanding meaning क्या है what is the meaning of this यह क्या कहना चाहता है ठीक है किस तरह से जा रहा है मालीजे आज हम जलवाई परिवर्तन को लेकर इतना concerned है कि अब भारतिय परंपराओं में यानि Indian culture में कुछ ऐसा रहा है जहां पर हम वसुधैव कुट बुकम हमने जो कहा था उसके पीछे हमारे पास एक हमारी lifestyle थी क्या हमारा खान पान प्रकति के अनरूप थे जो इन्वार्मेंट पर कोई भी निगेटिव फोट्प्रिंट नहीं जो है वो डालते थे हम मिनिमिलिस्टिक थे यानि मिनिमिलिस्टिक का मतलब हम मिनिमम जो है वो requirement पर काम किया करते थे आगे चलकर गांधी भी यही कहते है कि नियूनतम जरूरत क्या भारतियों के पास इसका solution है तो इसके लिए आपको पीछे जाना पड़ेगा आशयम का मतलब होता है उसके तातपरियों को समझना और जिम्मेदारी होती है टीचर की वो एक subject से दूसरे subject के साथ जोड़े बीटियल के बाद आता है interlink करना पहली बात जो आप पढ़ र क्या मैं समाज के साथ economy को society के साथ जोड़ सकता हूँ कहां कहां जोड़ सकता हूँ connectivity क्या है संघर्ष क्या है वो हमें दिखाई पड़ता है तो दूसरा होता है interlink और तीसरा होता है NCRT खुद अपने आप में 2000 से जादा पेज़े जब ये सारी किताबे इकठा करोगे तो त इतना भारी बंडल दिखाए पड़ेगा अब प्रशन है कि इतना भारी बंडल इतनी धेर सारी information इसमें भी धेर सारी understanding उसको लेकर कहां है तो उसके लिए आप क्या करते हैं उसके लिए simple आपके पास एक smart note methods होना चाहिए smart notes method होना चाहिए क्यों यह 2000 से ज़्यादा pages जब तुम 56 से ज़्यादा किताबें इकठा करते हो और जब इनका गठर लगा तो किसी इन NCIT का गठर लगाना उठती नहीं आसानी से तो इतना information दिमांग में आएगा कहां से कैसे हम बरेंगे ठीक है किस तरूप करेंगे कि हमें इसको बार-बार करना होगा क्यों क्यों कि understanding करने के लिए enterlink करने के लिए जो revision होता है वो सबसे important शर्त है अगर जो revision नहीं कर सकता वो जोड ही नहीं पाएगा वो click ही नहीं करेगा जो BTL नहीं जानता वो कभी भी interlink नहीं कर सकता और जो interlink नहीं कर पाएगा वो एक subject को दूसरे subject के साथ जोड़कर उसका जो है वो तात पर नहीं निकाल पाएगा तो अगला होता है smart note method इस तरह से NCIT पढ़ी जाती यह होता है NCIT पढ़ने का बिल्कुल सही method यानि between the line यानि कि जो आशे समझते हो इसकी meaning को समझते हो कहना क्या चाहरा है अब एक page लिखा हुआ है लेकिन मेरे लिए दो word ही बहुत important है दो concept बहुत important है हो गया मेरा काम दूसरा interlink करना मेरा एक subject दूसरे subject का link कैसे कर सकता है इस बार economy को question देखिए आप economy को core economy का question लेकर उन्होंने keenz economic के साथ जोड़ा उन्होंने social economics के साथ जोड़ा कितना उन्होंने जो है interlink किया इदर से उदर और smart note method जैसे हम लोग पढ़ाते समय LWMI method का use करते है less word more information method एक ऐसा method जिसके बाद शुड़ात में जब बच्ची आये तो उनको थोड़ी दिक्का दो लेकिन जब सीख गए वो तो अब इसी के ही पारंगत हो गए उनको यही method में पूरा पढ़ाता ही हूँ आज भी एक ऐसा teacher जो खुद अपने हाथ से notes बनाता और पढ़ाता है वो LWMI method हमने यहां develop किया so this is very important यह तीन चीज़े याद रखिएगा अगर आप NCRT के master बनना चाहते हैं अगर आप प्री में 50% question को hit करना चाहते हैं यानि कि आप लगबग प्री निकालने की स्थित में होना चाहते हैं तो आपको NCRT सिर्फ एक book नहीं कोड़ा है आपका पूरा विमर्श रता NCRT प आपके साथ होनी जब यह तीनों चीज़े अमर्च करोगे NCRT तुम्हारे प्री को crack करने में तुम्हारे साथ कंदे से कंदा मिला लेगा अधर्वाइज यह information का इतना बड़ा bundle है जिससे आप कभी भी आप बाहर नहीं निकल पाओगे इन किताबों में एक खास बात लिखी और यह कहता है कि इसके बाद यह कहता है कि हम यहां कोशिश कर रहा है कि बच्चे जो है वो अपनी सोचने की चमता में जा सकें कहता है कि हम केवल रॉट लर्निंग नहीं कराना चाहते है कि आप केवल अकाडमिक भूप परो आप अंडरस्टैंडिंग करो और NCRT की किताब अपको अंडरस्टैंडिंग की तरफ लेकर जाती है यह इस एक्जाम का एक परपस है यह नेशन बिल्डिंग प्रोसेस है एक राश्ट निर्माल की प्रक्रिया है और जब आप सोचोगे है नहीं आप किवल एक्जाम के भैसे नहीं निकल पाओगे तो कभी भी आप राश् सिक्षा को एक मकसद देना है और कम से कम जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे है या जो UPSC की तैयारी का सपना देखना चाते है उनसे मेरा निवेधन है उनसे मेरा आग्रह है रिक्वेस्ट है कि वो अपने अंदर राश्टी चेतना को ज़रूर लेकर आएं क्योंकि ये सर्वेस तुम्हारा योगदान क्या होगा आफिसर बन के इस शक्ति का प्रियोक कैसे करोगे लोगों की जिन्दगी को पॉजिटिव करने में हमेशा इसका ध्यान रखना और NCRT को इसी रूप में पढ़ना BTL, Interlink and Smart Node Method NCRT आपका हो जाएगा और NCRT को निकालने में आपको कोई भी हिचक नहीं होगी